नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। मेरा नाम है अनिरुद्ध और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं गवर्नमेंट स्कीम्स के सेट नंबर सिक्स के बारे में। तो जैसा कि आप लोग जानते होंगे, हम लोग Pathfinder के माध्यम से, Pathfinder के यूट्यूब चैनल के माध्यम से हम लोग आपके लिए UPSC 2021 का जो क्रैश कोर्स है वो रन कर रहे हैं और इस क्रैश कोर्स में हम ऑलरेडी कई सारी वीडियोस लॉन्च कर चुके हैं। गवर्नमेंट स्कीम्स के हम जो टॉपिक है उसमें ऑलरेडी सेट नंबर वन से लेकर सेट नंबर फाइव तक के जो टॉपिक्स हैं वो ऑलरेडी कवर किए जा चुके हैं। यदि आप लोगों को ये पुरानी वीडियोस नहीं मिल रही हैं और आप लोग देखना चाहते हैं तो दोस्तों इसके लिए हमने आपके लिए एक प्लेलिस्ट रेडी कर दी है। उस प्लेलिस्ट का नाम है UPSC 2021 current affairs crash course. उस प्लेलिस्ट में सारी की सारी वीडियोस आपके लिए डाल दी गई हैं, तो वहां पर जाके आप इसको फॉलो कर सकते हैं, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम लोग कुछ और स्कीम्स को डिस्कस करेंगे जो कि पिछले एक साल में चर्चा में रही हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने लिखा भी हुआ है वन ईयर current affairs, तो इसी के बारे में बातचीत करने वाले हैं। ऑल्सो अगर आप मुझसे Science and take पढ़ना चाहते हैं तो Science and take का Plus Course चल रहा है ऑलरेडी Unacademy की ऐप पे, काफ़ी सारे बच्चे इसमें जुड़ चुके हैं। अगर आप लोग भी जुड़ना चाहते हैं, कोर्स को जो है सब्सक्राइब करना चाहते हैं और प्रीलिम्स की तैयारी करना चाहते हैं तो ये वाला कोड यूज़ कीजिए, जिसके चलते आपको सीधा सीधा टेन परसेंट का डिस्काउंट दिलवा दिया जाएगा। साथ ही में इसमें दो तीन ऑफर्स और हैं। अगर आप लोग 28 अप्रैल यानी कि कल से पहले पहले इस पर्टिकुलर Subscription को परचेज कर लेते हैं तो आपको 12 महीने की जगह कुल मिला के जो है 16 महीने की Subscription प्रोवाइड करवाई जाएगी। अगर आप लोग दो साल की Subscription लेते हैं तो आपको 24 महीने की जगह सीधा सीधा 28 महीने की Subscription प्रोवाइड करवाई जाएगी। और क्लियरली बता दूं तो अगर आप एक साल का प्लान लेते हैं तो आपको अगले साल के प्रीलिम्स तक की Subscription अवेलेबल हो जाएगी और अगर दो साल का लेते हैं तो अगले उससे अगले साल तक के प्रीलिम्स की Subscription आपको अवेलेबल करवा दी जाएगी। ऑल्सो अगर आप लोग Subscription को अभी परचेज करते हैं तो आपको यहाँ पर 20 बुक्स भी प्रोवाइड करवाई जाएंगी, जिन 20 बुक्स के माध्यम से आप अपनी रिवीजन भी कर सकते हैं। एंड यहाँ पर एक और ऑफर है जिसमें कि आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे दिया हुआ है और ये लिंक में अप्लाई करके आपको हमारी टीम कॉल बैक कर लेगी and you can easily purchase the subscription over here. All right, तो देखिए सबसे पहले तो आपको मैं एक बार बता दूं कि मैं इस वीडियो में क्या-क्या चीजें डिस्कस करने वाला हूं। इस वीडियो में कुल मिला के हम ये वाली आठ नौ स्कीम्स कवर करने वाले हैं। सबसे पहले तो हमने वैसे बड़े-बड़े मंत्रालय जो हैं वो ऑलमोस्ट कवर कर लिए हैं। सेट नंबर वन से लेकर के सेट नंबर फाइव तक में हमने मैक्सिमम जो बड़ी-बड़े मिनिस्ट्रीज की स्कीम्स थी वो कवर कर ली हैं। अभी क्या है कि हम कुछ मिसलेनियस स्कीम्स को कवर करने वाले हैं। यहाँ पर आपके सामने है मिसलेनियस स्कीम। सबसे पहले for example ministry of environment के द्वारा रिलीज की गई ये वाली स्कीम जिसका नाम है नगर वन स्कीम, ठीक है। उसके बाद हम बात करने वाले हैं पीएम वानी स्कीम की जो कि डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिकेशन के द्वारा शुरू करी गई है। देन पीएम कुसुम योजना जो कि ministry of new and renewable energy के द्वारा शुरू करी गई है। Then the deep ocean mission जिसमें कि हमारा मैक्सिमम योगदान जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के द्वारा करवाया जा रहा है।
इसके बाद हम बात करेंगे डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के बारे में। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने इस साल दो स्कीम्स को शुरू किया है, जिसमें से मैं मानता हूं डेफिनेट एक क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा, और ये दो स्कीम्स हैं डाक पे और दूसरी स्कीम है 5 स्टार विलेजेस स्कीम। इसके बारे में बात भी आपके साथ करवाई जाएगी। और ये इनफैक्ट मैं मानता हूं कि जो डाक पे की स्कीम है ये एक ऐसी स्कीम है जिसके चलते हमारे जो पोस्ट ऑफिसेज हैं उनमें एक बहुत बड़ी क्रांति आ सकती है, उन, उनके काम करने के ढंग में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आ सकती है। फाइनली कुछ ऐसी स्कीम्स हैं जो कि स्टेट्स के द्वारा शुरू करी गई हैं या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने पर्टिकुलर स्टेट के लिए शुरू करवाई गई हैं। तो इसमें फॉर एग्जांपल हम बात करेंगे किसान सूर्य उदय योजना के बारे में, हम बात करेंगे गोधन न्याय योजना के बारे में। ये वाली जो स्कीम है गोधन न्याय योजना, ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने, सॉरी ये आई थिंक बिहार सरकार के द्वारा शुरू करी गई, हम बात करेंगे इसके बारे में। एंड जैसे यहाँ पर राजीव गांधी किसान न्याय योजना है, उसके बाद घर तक फाइबर स्कीम ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने शुरू करी है for the state of Bihar, तो इसके बारे में बातचीत करी जाएगी। देन द इंदिरा रसोई योजना। तो ये सारी की सारी स्कीम्स आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। Let us begin with the first scheme. पहली स्कीम, जैसा कि इसका नाम है, बड़ा सिंपल सा इसका नाम है नगर वन स्कीम। तो नगर वन स्कीम में क्या है, नगर यानी कि आपके क्या होते हैं, शहर, ठीक है। तो शहरों में बेसिकली हमें क्या करने हैं, हमें वन उगाने हैं, यानी कि हमें शहरों में बेसिकली फॉरेस्ट की जो कमी होती जा रही है उसको हमें बढ़ाना है। इस स्कीम को अनाउंस किया गया था हमारे वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के दिन। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे किस दिन होता है दोस्तों? ये होता है जून 5 को। जून 5 को जब वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे था पिछले साल का, तो हमारे जो minister of environment forest and climate change हैं, उन्होंने इस स्कीम की इंप्लीमेंटेशन को अनाउंस किया था। एम क्या था स्कीम का? एम बड़ा सिंपल है, जैसा कि मैंने आपको बताया, नाम से आपको ध्यान रखना है। Aim is to develop 200 urban forest across the country in next 5 years with a renewed focus on people's participation, यानी कि जनता के, जनता की साझेदारी के साथ मिलकर, जनता के साथ मिलकर बेसिकली हमें 200 अर्बन फॉरेस्ट बनाने हैं पूरे देश भर में अगले 5 सालों के अंदर अंदर। तो यहाँ पे लोग क्या करेंगे, बेसिकली सभी लोग जो है यहाँ पर हेल्प करेंगे और ट्रीज को प्लांट करने में हेल्प करवाने वाले हैं। यहाँ पर इस नंबर को प्लीज ध्यान रखिएगा, 200 अर्बन फॉरेस्ट की बात करी गई है और इस नंबर को भी ध्यान रखिएगा कि अगले 5 इयर्स में इसको शुरू करवाने की बात करवाई गई है। कौन कौन लोग इसमें हिस्सा ले सकते हैं? कोई भी लोग इसमें हिस्सा ले सकते हैं, फिर भले वो फॉरेस्ट का डिपार्टमेंट हो, फिर भले वो म्युनिसिपल बॉडीज हों, फिर भले वो एनजीओज हों, कॉर्पोरेट्स हों, लोकल सिटीजन्स हों, ये सारे के सारे लोग कोलैबोरेट कर सकते हैं और दे कैन क्रिएट और develop at least one city forest in each city जिसमें कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है या फिर अगर वो क्लास 1 सिटी के कैटेगरी में फॉल करती है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि एक सिटी में केवल एक ही बनाया जाएगा, लेकिन हाँ कम से कम एक, यानी कि न्यूनतम एक जो है वो बनाया जाएगा। उससे ज्यादा अगर कोई बनाना चाहता है तो वो भी बना सकता है। जो मोटा मोटा टारगेट है वो क्या है कि हमें कुल मिला के 200 अर्बन फॉरेस्ट को इंडिया के अंदर डेवलप करवा देना है। फर्दर इसके ऑब्जेक्टिव्स काफी सिंपल ऑब्जेक्टिव्स हैं कि लोगों में प्लांट्स को लेकर और, और बायोडाइवर्सिटी को लेकर हमें जागरूकता को फैलाना है, हमें कंजर्वेशन एजुकेशन लोगों को इम्पार्ट करनी है कि संरक्षण को लेकर शिक्षा लोगों को प्रो-, प्रो-, बतानी है कि जो Flora and fauna of the region है उसके बारे में कौन सी इंपॉर्टेंट है, कौन सी जो है आपको जिसका संरक्षण करना बहुत जरूरी है, ecological rejuvenation, in situ biodiversity conservation, health benefits to the citizens, making cities climate resilient. ये सारी की सारी चीजें बेसिकली इस नगर वन स्कीम के ऑब्जेक्टिव्स में फॉल करती हैं। That is it about the Nagar Van scheme. अब बात कर लेते हैं पीएम वानी स्कीम की। पीएम वानी स्कीम एक बहुत ही बड़ी लैंडमार्क स्कीम मानी जा रही है और इसको समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये ऐसा माना जाता है कि शायद आगे जाकर, शायद क्या इनफैक्ट हम ये काफ़ी हद तक हम होपफुल हैं कि आगे जाकर जो पीएम वानी स्कीम की वजह से भारत में भी आपको अलग-अलग एरियाज में, पब्लिक प्लेसेस में आपको वाईफाई का एक्सेस मिल जाएगा। इसकी फुल फॉर्म भी काफ़ी सिंपल सी है। वानी का मतलब क्या है? वाईफाई एक्सेस नेटवर्क इंटरफेस, ठीक है। तो प्लीज रिमेंबर, कुछ कुछ एग्जाम्स में फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, ठीक है। वाईफाई एक्सेस नेटवर्क इंटरफेस आपको ध्यान रखना है। ये दिसंबर 2020 की बात है, पिछले साल के ऑलमोस्ट समाप्त होने के आसपास की बात है। जो हमारा यूनियन कैबिनेट है, इन्होंने अप्रूव किया the establishment of the public wifi networks under the PM Vani scheme. अब इसके ऑब्जेक्टिव्स को समझ लीजिए। ऑब्जेक्टिव क्या है? गवर्नमेंट यहाँ पे क्या चीज को टारगेट कर रही है? We are targeting a four fold increase in the public wifi access points to 2 million by the end of 2021। हो सकता है कि चीजें शायद इस हिसाब से ना चलें बिकॉज कोविड नाइनटीन की सेकेंड वेव थोड़ी सी एंटिसिपेटेड नहीं थी, जिसकी वजह से अब शायद चीजें खिंच जाएं, लेकिन फिर भी हमारा जो टारगेट है वो ये नहीं बदलने वाला है कि फोर फोल्ड इंक्रीज करना है। ये टाइमलाइन हो सकता है बदल जाए कि 2021 के अंत तक ना हो पाए, लेकिन हाँ फोर फोल्ड इंक्रीज करना है और कितना बढ़ाना है इसको हमें 2 मिलियन के आसपास लेके जाना है। स्कीम किस तरीके से काम करेगी इसको समझ लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए वन बाय वन समझाऊंगा। सबसे पहले क्या है ना, सबसे पहले सबसे ऊपर आपके आते हैं पब्लिक डेटा ऑपरेटर एग्रीगेटर। इनको हम क्या कहते हैं? पीडीओए, ठीक है, पब्लिक डेटा ऑपरेटर एग्रीगेटर। कोई भी इंसान है वो अपने आप को अपना पंजीकरण करवा सकता है एज अ पीडीओए। उसको पंजीकरण करवाने के लिए क्या करना होगा, एक सेंट्रल रजिस्ट्री पोर्टल दिया गया है, वहां पर जाके उसको एक फॉर्म भरना होगा जिसके मदद से वो अपने आप को पीडीओए की तरह रजिस्टर करवा सकता है। अब ये पीडीओए आगे जाके क्या करेगा? पीडीओए आगे जाके स्मॉल बिजनेसेस, जो लघु उद्योग हैं, जो छोटे मोटे व्यापारी हैं, उनके साथ जाकर ये टाई अप करेंगे सो दैट ये उनके एरियाज में वाईफाई एक्सेस पॉइंट्स को इंस्टॉल कर सकें, उनके एरियाज में वाईफाई एक्सेस पॉइंट्स को जाके लगा सकें। अब ये स्मॉल बिजनेसेस के तौर पे क्या-क्या आता है, जैसे मान लीजिए आपके घर के आसपास कोई कॉलोनी है, आपके घर के आसपास मान लीजिए कोई मार्केट है, तो मार्केट में दुकानें होंगी, तो हो सकता है कि पीडीओए वहां पे जाके किसी दुकान के साथ कोई टाई अप कर लेगा कि मैं आपके दुकान में ये वाईफाई एक्सेस पॉइंट लगाने वाला हूं, और ये वाला वाईफाई एक्सेस पॉइंट जिस दुकान में लगाया जाएगा, इस इंसान को हमने क्या कहा था, हमने इसको पीडीओए कहा था, और जहां पर उसको लगाया जाएगा इस पर्टिकुलर पॉइंट को क्या कहा जा रहा है दोस्तों, this is being called as PDO. PDO का मतलब क्या है, पब्लिक डेटा ऑपरेटर।
एग्रीगेटर यहां पर था, पब्लिक डेटा ऑपरेटर एग्रीगेटर, और यहां पर पीडीओ यानी कि पब्लिक डेटा ऑपरेटर के पास में आपने वाईफाई एक्सेस पॉइंट को लगा दिया है और वो वाला वाईफाई एक्सेस पॉइंट बेसिकली आपके लिए एक तरीके का हॉटस्पॉट की तरह काम करेगा। फिर भले वो कोई भी पब्लिक स्पेस हो भारत भर में, पूरे देश भर में ये वाले वाईफाई एक्सेस पॉइंट्स को लगवा दिया जाएगा। तो बेसिकली क्या हुआ है, सबसे ऊपर आपके लाई करते हैं पीडीओए और पीडीओए के नीचे कई सारे कौन लाई करेंगे, पीडीओ। ठीक है, ये सारे के सारे जो इसके नीचे लाई करेंगे इनको हम बोल रहे हैं पीडीओ। आई होप ये पॉइंट क्लियर है आपको। अब देख लीजिए इस चीज को, the scheme would enable small shopkeepers to be registered as a public data operator and provide the wifi service. तो इसमें क्या है कि जो पीडीओए है इसको भी फायदा होगा, ये भी कुछ काम कर सकता है, और जो पीडीओ है इनको भी कुछ फायदा होगा बिकॉज ये अपनी दुकान की वो जगह दे रहे हैं जिसके चलते जनता को वाईफाई प्रोवाइड करवाया जा रहा है। पीडीओएस साथ ही में पूरी की पूरी जो बैक एंड सपोर्ट है वो भी प्रोवाइड करवाएंगे। जैसे आपके घर पे मान लीजिए कोई ब्रॉडबैंड लगाने आता है तो उसको वो आपके घर पे मॉडम लेकर आता है। सिमिलरली जो पीडीओएस हैं वो बेसिकली इन पीडीओस के लिए सारी की सारी बैक एंड सपोर्ट प्रोवाइड करवाएंगे। यानी कि कल को मान लीजिए वाईफाई में दिक्कत आती है तो कोई इंसान पीडीओ के पास नहीं जाएगा, ये जिम्मेदारी पीडीओएस की पड़ती है। इसके ऊपर पीडीओएस को पूरी की पूरी जो platform है, सर्विसेज हैं, कौन प्रोवाइड करवा रहा है, उनको सर्विसेज प्रोवाइड करवाई जाएंगी सी डॉट के द्वारा। आई एम श्योर आपने सी डॉट का नाम सुना होगा, सरकारी विभाग है ये। C dot has developed a platform to provide the services to the PDOs, right. यहां पर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से बताया हुआ है इस पर्टिकुलर बैनर में। इसको चलाने वाला जो विभाग है वो department of telecommunication government of India है। पीएम वानी स्कीम्स क्या करने वाला है, बेसिकली इंटरनेट अडॉप्शन को बढ़ाना है इन द रूरल एरियाज, ठीक है। और यहां पर ये पीडीओएस का जिक्र किया गया है, no licence fee for providing broadband internet through these public wifi networks. और इसके साथ ही में फायदा क्या होगा कि जो यहाँ पर जो छोटे छोटे व्यापारी जो यहाँ पर हिस्सा लेंगे इसमें, उनके लिए एक एडिशनल इनकम और एम्प्लॉयमेंट का साधन ये बन सकता है, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं पीएम कुसुम योजना के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है और इसको लेकर वैसे तो ये स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, बट मैं इसको लेकर क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर रहा हूं मेंस के एग्जामिनेशन में, तो please be very very attentive. Ministry of new and renewable energy, ये रिसेंटली ये वाली मिनिस्ट्री का नाम भी याद रखिए आप कि ये वाली जो स्कीम है ये एमएनआरई के द्वारा लॉन्च करी गई है, बिकॉज अक्सर इसमें जो बच्चे गलती करते हैं वो क्या करते हैं कि ये वाली स्कीम मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा लॉन्च करी गई है, जबकि ऐसा नहीं है। बच्चे और भी गलती करते हैं इस तरीके से कि ये वाली स्कीम जो है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा लॉन्च करी गई है, लेकिन ऐसा नहीं है, एमएनआरई के द्वारा लॉन्च करी गई है। और आप इसको याद कैसे कर सकते हैं, अगर आपको कुसुम की फुल फॉर्म याद रहेगी तो आप कभी भी ये गलती नहीं करेंगे। कुसुम की फुल फॉर्म को ध्यान से देखिए, किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान उत्थान महाभियान, ठीक है। तो किसान ऊर्जा सुरक्षा, जैसे ही ऊर्जा सुरक्षा की बात आई है तो उसके साथ ही में आपको पता लग जाना चाहिए कि ये ministry of new and renewable energy की है। एक और तरीके से आपको एग्जामिनर जो है थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकता है बाय सेइंग कि पीएम कुसुम योजना जो है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा शुरू करी गई है, लेकिन ऐसा भी नहीं है क्योंकि ये वाली जो स्कीम है एमएनआरई के द्वारा शुरू करी गई है। किसके लिए शुरू करी गई है? ऑब्वियसली जब लिखा ही हुआ है किसान ऊर्जा सुरक्षा, तो ये स्कीम हमारे किसान भाइयों के लिए शुरू करवाई गई है। अंडर द पीएम कुसुम योजना फार्मर्स और the group of farmers, panchayat, cooperative societies ये अप्लाई कर सकते हैं to plant a solar pump, ठीक है। तो आज की डेट में क्या है, जितने भी आपके जो इरिगेशन पंप्स लगे हुए हैं जितने भी खेतों में, उसमें अधिकतर जो पंप्स हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि सारे के सारे पंप्स, लेकिन अधिकतर जो पंप्स हैं वो बेसिकली काम करते हैं किसके ऊपर, वो काम करते हैं डीजल के ऊपर। और डीजल के ऊपर काम करने वाले जो पंप्स हैं उसके नुकसान आप लोग जानते ही हैं कि उसकी वजह से बहुत ज़्यादा पोल्यूशन होता है और बहुत ज़्यादा बिजली की खपत भी हो रही है। लेकिन अब क्या है कि सोलर पंप्स को प्लांट करने की ये स्कीम लाई गई है पीएम कुसुम योजना। ये स्कीम जो है थोड़ी सी पुरानी है, लेकिन अभी तक इसको लेकर सवाल सामने नहीं आया। ये स्कीम आप यहाँ पे देख सकते हैं, ट्वेंटी सेकेंड मार्च 2019 की ये स्कीम है। फार्मर्स और group of farmers they can apply to plant a solar pump. Government क्या करेगी, इस पूरे के पूरे प्रावधान को ध्यान से समझ लीजिए। गवर्नमेंट सब्सिडी देने वाली है 60% टू द फार्मर्स, यानी कि मान लीजिए, जस्ट एक उदाहरण के तौर पे मान लीजिए दस हजार रुपए का सोलर पंप है, तो गवर्नमेंट 60% की सब्सिडी प्रोवाइड कर देगी, यानी कि इफेक्टिवली कितने का पड़ा, चार हजार रुपए का। चार हजार रुपए के बाद भी thirty percent of the cost will be given by the government in form of loans. तो जो फार्मर है उसको अपनी जेब से कितना देना पड़ेगा, इसमें से जो दस हजार में से आपका तीन हजार रुपए है वो आपको लोन के रूप में मिल जाएगा। तो बेसिकली फार्मर को कुल मिला के सिर्फ और सिर्फ हजार रुपए देना पड़ेगा अपनी जेब में से, और केवल इस हजार रुपए में वो एक बार पंप को इंस्टॉल कर सकता है। जैसे जैसे उसको कमाई होती रहेगी वो अपनी आय से इस पर्टिकुलर लोन को चुका सकता है। ये इस पूरी की पूरी स्कीम का मॉडल है। ये नंबर्स काफी इंपॉर्टेंट है कि स्कीम में सब्सिडी साठ प्रतिशत की है, थर्टी परसेंट की जो है ये यहाँ पर कॉस्ट लोन्स के फॉर्मेट में है, और टेन परसेंट की जो कॉस्ट है ये फार्मर को अपनी जेब में से देनी पड़ेगी। पीएम कुसुम योजना के कुल मिला के तीन, तीन कंपोनेंट्स हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रिसिटी, अच्छा इसमें यह भी है कि जो बिजली वो लोग सोलर पैनल से जनरेट करेंगे, जितनी तो वो यूज कर रहे हैं उतनी ठीक है, जितनी वो नहीं यूज कर रहे हैं उसको वो वापस भी भेज सकते हैं, उसको वो वापस भी भेज सकते हैं। It can be sold by the farmers. इस चीज को क्या कहा जाता है, इस चीज को कहा जाता है कि वो अपनी बिजली को, जो, जो भी बाकी बिजली है उसको ग्रिड में डलवा सकते हैं। इस चीज को क्या कहा जाता है, इस चीज को अगर हम टेक्निकल भाषा में बात करें तो दोस्तों नेट मीटरिंग कहा जाता है। और ये वाला सवाल ऑलरेडी UPSC एक बार पूछ चुकी है कि जो बची हुई बिजली है उसको अगर किसान वापस भेज रहा है तो इसको नेट मीटरिंग का नाम दिया जाता है।
स्कीम के कुल मिला के तीन अंग हैं। पहला जो अंग है कंपोनेंट ए, पहला घटक जो है government will set up 10,000 megawatt of decentralised renewable energy power plants जो कि ग्रिड कनेक्टेड होने वाले हैं। कंपोनेंट बी के तहत फार्मर को सपोर्ट दी जाएगी to install standalone agricultural pumps worth rupees 17.5 lakhs और कंपोनेंट सी के तहत farmers will be supported to solarise pumps those having grid connected pumps. ये चीजें आपको ध्यान रखनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से सीधा सीधा क्वेश्चन आ सकता है 10-12 नंबर का, जिसमें कि आपको ये कंपोनेंट्स भी लिखने पड़ सकते हैं। प्रीलिम्स में शायद ये उतना काम का नहीं होगा। हाँ, प्रीलिम्स में ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि इस पूरे की पूरी स्कीम के कुल मिला के तीन कंपोनेंट्स हैं और कंपोनेंट्स किस किस चीज के साथ डील करते हैं। पहले वाला कंपोनेंट डील करता है इस पर्टिकुलर चीज के साथ, दूसरा वाला कंपोनेंट डील करता है इस पर्टिकुलर चीज के साथ और तीसरा कंपोनेंट डील करता है इस पर्टिकुलर चीज के साथ। ठीक है, तो इस तरीके से आप थोड़ा बहुत आइडिया रख सकते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं ये, अ, इसका बैनर भी हमने आपके साथ शेयर किया है, सोलराइजेशन एंड डी डीजलाइजेशन। तो ये वर्ड, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, de dieselisation, this is a very very important word. Installation of grid connected renewable energy power plants by farmers of 0.5 to 2 megawatt capacity. कहां पर होगा? Primarily on the barren land. तो ये भी बहुत ध्यान रखा गया है कि यहां पर इसका मतलब ये नहीं है कि देखिए यहां पर आपका नीचे ये एग्रीकल्चर पंप लगा हुआ है और एग्रीकल्चर पंप को सपोर्ट करने के लिए आपने सोलर जो है पैनल लगाया हुआ है। तो ऐसा नहीं कि आप जहां चाहे वहां पे लगा रहे हैं, केवल बैरन लैंड को ही आप चूज कर रहे हैं सो that आपकी जो उपजाऊ जमीन है वो खराब नहीं हो रही है। ये तीनों के तीनों घटक यहाँ पे दिखाए गए हैं, किस तरीके से मैंने आपको बताया कि तीनों के तीनों घटक किस किस चीज के साथ डील करते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं डीप ओशन मिशन के बारे में। ये भी एक पुराना मिशन है लेकिन असल में ये सुर्खियों में फिर से आया था। ठीक है, ये ऐसा भी नहीं कहना चाहिए पुराना मिशन है, असल में इस मिशन का प्रपोजल बहुत टाइम से डाला हुआ था, लेकिन क्योंकि ये मिशन का जो खर्चा था वो बहुत ज्यादा था, इसकी वजह से मिशन को अप्रूवल मिलने में काफी समय लग गया। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, ये इंडियन एक्सप्रेस की ये खबर आपके सामने है, फरवरी 2 2021, जस्ट अभी एक डेढ़ महीना पहले फिर से सुर्खियों में था। और इसका जो खर्चा है वो लगभग 4000 करोड़ रुपए का है। अब इसमें क्या होने वाला है, this is a very very important topic. ये basically it is proposed as a multi ministerial multi disciplinary programme और इसमें जो नोडल एजेंसी होने वाली है वो होने वाली है ministry of earth sciences. Please ध्यान रखिएगा कि इसकी जो नोडल एजेंसी है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज ही होने वाली है। डीप ओशन मिशन को लेकर सवाल आ सकता है, ठीक है। The scheme aims at development of कई सारी चीजें हैं, हमारी डीप सी की टेक्नोलॉजी को लेकर विकास करवाना, exploration of deep sea mineral resources, for example जब हम बात करते हैं मान लीजिए पॉलीमेटालिक नॉड्यूल्स की, ठीक है, आजकल तो इनफैक्ट बात हो रही है of something called as hydrates, ठीक है, इसके बाद आजकल बातचीत हो रही है, अ, हाइड्रोजन की, जो कि आप डायरेक्टली उसमें से निकाल सकते हैं। फायर आइस की बात हो रही है, आपने सुना होगा फायर आइस के बारे में। तो ये सब चीज़ों की बातचीत हो रही है। इन सब चीज़ों की एक्सप्लोरेशन के लिए बेसिकली ये वाला मिशन शुरू किया जाएगा। केवल रिसोर्सेज ही नहीं बल्कि जो बायोडाइवर्सिटी है, जो हमें जीव जंतु नीचे मिलते हैं, उनके बारे में भी एक्सप्लोरेशन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Acquisition of a research vessel for exploration, ये जो रिसर्च वेसल होती है, आपने अक्सर किसी ना किसी रिसर्च वेसल का नाम सुना होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपके साथ डिस्कस करूं, हम एक रिसर्च वेसल का नाम आपके साथ डिस्कस भी कर सकते हैं, that is called as Sagar Dhwani. तो ये सागर ध्वनि जो है ये एक रिसर्च वेसल की तरह काम करती है। ये हमारी I N S research vessel है, ठीक है। Deep sea observations, capacity building, ये सब चीजें हैं और इसकी एक्विजिशन करवानी भी इसी का हिस्सा बनाया गया है, इसीलिए इसका खर्चा काफी ज्यादा बढ़ चुका है। इसकी अनाउंसमेंट अब ध्यान से देखिए, अनाउंसमेंट किसने करी? अनाउंसमेंट हमारी वित्त मंत्री ने करी, श्रीमती निर्मला सीतारमन के द्वारा करी गई थी। इसीलिए बार बार बोल रहा हूं, इस फैक्ट को नहीं भूलना कि इसकी जो नोडल एजेंसी है वो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज है। लेकिन ये भी ध्यान रखना कि ये मल्टी मिनिस्ट्रियल एफर्ट है, यानी कि कोई एक मंत्रालय नहीं जो कि इसमें हिस्सा लेगा, कई सारे मंत्रालय इसमें हिस्सा लेंगे। जैसे ही मैंने कहा रिसर्च वेसल, तो ऑब्वियसली डिफेंस मिनिस्ट्री भी इसमें आ सकती है। जैसे मैंने कहा कि ये exploration of deep sea mineral resources, तो आपकी मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज आ गई है। अलग अलग मिनिस्ट्रीज यहाँ पर काम कर रही होंगी। इसके मिशंस कई सारे, इसके ऑब्जेक्टिव्स कई सारे हैं मिशन के। Development of technologies for deep sea mining, इसको लेकर इनफैक्ट रिसेंटली एक कमेटी बिठाई गई थी। अगर आपको ध्यान है डीप सी माइनिंग को लेकर जो कमेटी बिठाई गई थी उनकी हेड कौन थी, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Under water vehicles and under water robotics, ऐसी चीजों के लिए भी development of ocean climate change advisory services, technological innovations, deep sea survey exploration वगैरह वगैरह, ये सारी चीजें इस पूरे के पूरे मिशन का हिस्सा हैं। ये चीजें रेलिवेंट हैं मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन हाँ जो पहली वाली चीजें थी ये सारी की सारी रेलिवेंट हैं प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट बात कर लेते हैं डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के बारे में। इसमें अधिकतर बच्चे गलती ये करते हैं कि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट को वो लोग ध्यान रखते हैं किस मिनिस्ट्री का हिस्सा है, वो लोग ध्यान रखते हैं कि ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का हिस्सा है, लेकिन ऐसा नहीं है। जो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट है, ध्यान रखिए दोस्तों, ये मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस के अंडर फॉल कर जाता है। मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस के अंडर फॉल करने वाला डिपार्टमेंट आता है आपका पोस्ट डिपार्टमेंट। इसके जो मिनिस्टर हैं रविशंकर, उन्होंने अनवेल किया मोबाइल एप्लीकेशन डाक पे। अब देखिए यहाँ पर वैसे तो मैंने बहुत सारी कहानी लिखी हुई है, लेकिन बड़ी सिंपल सी बात आपको बताना चाहता हूँ। आप लोगों ने इस चीज़ को एक्सपीरियंस भी किया होगा, अगर आप पोस्ट ऑफिस में जाते हैं तो अगर आप जाते हैं किसी प्राइवेट बैंक में या इन इनफैक्ट आज की डेट में तो किसी पब्लिक सेक्टर बैंक में भी जाते हैं, तो हर कोई कहता है कि हमारी नेट बैंकिंग चल रही है, हर कोई ये कहता है कि हमारा जो है मोबाइल बैंकिंग भी चल रही है। लेकिन पोस्ट ऑफिस के केस में ये एक बहुत बड़ी दुविधा थी कि ना तो नेट बैंकिंग थी, ना उसको लेकर जो है आपकी मोबाइल बैंकिंग थी। तो उस चीज़ को लेकर आपको क्या मिलता था, एक मोटी सी किताब देते थे वो, छोटी लेकिन थोड़ी सी मोटी किताब कि ये आपको अगली बार लेकर आनी है जब भी आपको अपने अकाउंट में कुछ भी बदलाव करवाना है, अगर कुछ आपको पता करवाना है कि बैलेंस कितना है, हर चीज के लिए आपको ये किताब अपने साथ कैरी करनी है।
तो अब क्या हुआ था, आपको ध्यान होगा कि जो पेमेंट्स बैंक का हमने प्रस्ताव रखा था आज से लगभग चार पांच साल पहले, तो उसमें भारत का जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण पेमेंट्स बैंक है इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक, जो कि इंडिया पोस्ट के द्वारा बनाया गया है। तो जो भी इसके कस्टमर्स हैं, जो भी इसके ग्राहक हैं, फिर भले वो इंडिया पोस्ट के हों, फिर भले वो इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक के हों, they can now operate their banking services through a mobile application जिसका नाम है डाक पे। और इसीलिए मैं कह रहा था आपको कि ये एक बहुत ही बड़ी रेवोल्यूशनरी स्टेप है जो कि हमारे डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने फाइनली ले लिया है। इनोवेशन सर्विस से फायदा क्या होगा, इस सर्विस से फायदा क्या होगा? ऑब्वियसली सारी की सारी जो बैंकिंग सर्विसेज हैं वो आप कहीं पर भी घर बैठकर किसी भी टाइम पर उनको एक्सेस कर सकते हैं। पोस्टल प्रोडक्ट्स जो है आपको सारे के सारे ऑनलाइन मिल जाएंगे। पोस्टल प्रोडक्ट्स कई सारे होते हैं। उदाहरण के तौर पे अभी क्या है, national sorry N S C, not N C S, N S C के नाम से आपका जो uh, एक तरीके की एफडी होती है जिसको कि हम करवाते हैं पोस्ट ऑफिस में, ठीक है। तो एनएससी के बारे में आपको जानकारी लेनी है, ब्याज दरें क्या चल रही हैं, कितने समय के लिए क्या चल रहा है, तो वो सारी जानकारी आप यहाँ पे ले सकते हैं। सीनियर सिटीजन की कोई स्कीम चल रही है उसके बारे में जानकारी आप ले सकते हैं। किसान विकास पत्र की स्कीम्स थी जो कि अभी भी चल रही हैं, उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि जो भी सर्विसेज, जो भी सेवाएं आपको पोस्ट डिपार्टमेंट प्रोवाइड करता है उनके बारे में आप जानकारी अब एक जगह पे जाके ले सकते हैं और वहां पे जाके आप रिक्वेस्ट प्लेस कर सकते हैं और उसके बाद उन्हीं की तरफ से कोई इंसान आपके घर पर आएगा और आपके बारे में जो है जानकारी लेकर आपका काम करवा देगा। ये आप देख सकते हैं, India Post launches the digital payments app जिसका नाम है डाक पे। प्लीज ध्यान रखिएगा, very very probable question can come from this particular topic. Next is five star villages scheme. बड़ी सिंपल है, इसमें कुछ खास नहीं है। ये भी डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के द्वारा ही लॉन्च किया गया है, ठीक है, तो इसीलिए इसको भी ध्यान रखिए, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने इसको लॉन्च किया है। Union minister of state for communication, जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है कम्युनिकेशन के लिए, उनका नाम है संजय धोत्रे। जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट, जो वैसे यूनियन मिनिस्टर थे, उनका नाम रविशंकर है, ठीक है। तो यहां पर ध्यान रखिए, इस स्कीम को लॉन्च किया गया था यूपी के प्रयागराज में। और यहां पर फाइव स्टार विलेजेस का मतलब क्या है कि बेसिकली जितनी भी पोस्टल स्कीम्स हैं जो कि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट चला रहा है, उनकी हमें यूनिवर्सल कवरेज करवानी है, खास करके in the rural areas of the country. तो देश के जो ग्रामीण इलाके हैं वहां पर हमें उनका यूनिवर्सल कवरेज करवाना है। किस चीज का? पोस्टल स्कीम्स का, जिस स्कीम को नाम दिया गया है फाइव स्टार विलेज स्कीम। बहुत ही कंफ्यूजिंग नाम है क्योंकि एग्जैक्टली यहां पर आपको समझ नहीं आता कि ये डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के साथ ही डील करता है, लेकिन ये चीज आपको ध्यान रखनी होगी। केवल यही लाइन है आपके लिए महत्वपूर्ण with respect to the five star village scheme. इसके अलावा इसमें कुछ खास है नहीं। ये सारी की सारी चीजें कि जो भी स्कीम्स चल रही हैं, recurrent deposit account, NSC, KVP, Sukanya Samriddhi account वगैरह वगैरह, सारी की सारी चीजें जो हैं, सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना अकाउंट, सारी की सारी चीजें जो हैं आपको प्रोवाइड करवाई जाएंगी in the rural areas.
नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम कुछ ऐसी स्कीम्स की जो कि स्टेट्स के द्वारा शुरू करी गई हैं या फिर स्टेट्स के लिए शुरू करी गई हैं। इसमें बहुत चीजें आपको ध्यान नहीं रखनी, बट कुछ कुछ चीजें ध्यान रखनी है जिनके बारे में आपको मैं मार्क करवा दूंगा। So please remember it very selectively. Kisan Suryoday Yojana, अब देखिए ये वाली जो स्कीम है ये केवल गुजरात में लॉन्च करी गई है, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लॉन्च करी है। कब लॉन्च करी गई थी? अक्टूबर 2020 में लॉन्च करी गई थी। क्यों लॉन्च करी गई थी किसान सूर्योदय योजना? ध्यान दीजिएगा, मैंने पहले भी बात करी थी आपसे एक पीएम कुसुम योजना की। अब वेरी सिमिलर स्कीम है किसान सूर्योदय योजना। इसमें 3500 करोड़ लगाया जाएगा, will be spent over the next three years for providing solar power to farmers for irrigation during the day time. तो किसानों को सोलर पावर प्रोवाइड करवाई जाएगी सो that उनके जो इरिगेशन वाले पंप्स हैं वो बेसिकली इस पर्टिकुलर सोलर पावर के आधार पर काम कर सकें। ये इस पूरी की पूरी स्कीम का एजेंडा है। प्लीज ध्यान रखिए दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसमें क्या होगा, आगे जाके धीरे धीरे जो गुजरात के अलग अलग क्षेत्र हैं, जैसे जूनागढ़ हुआ, गिर हुआ, सोमनाथ हुआ, दाहोद डिस्ट्रिक्ट हुआ, they will be given solar power and this scheme will be extended to the farmer across the state. तो क्या है, ये वाली स्कीम केवल और केवल उसी पर्टिकुलर स्टेट के लिए लॉन्च करी गई है, ये पूरे देश के लिए लॉन्च नहीं करी गई है। Kisan Suryoday Yojana, please remember this please, ठीक है, ये गलती नहीं करने की, पूरे इंडिया के लिए इसको लॉन्च किया गया है। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं किसान सूर्योदय योजना का शुभारंभ प्रधानमंत्री मोदी द्वारा गुजरात के किसानों के लिए, ठीक है। तो ये सब चीजें आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। Next, Godhan Nyay Yojana, again interesting and important scheme, जुलाई में लॉन्च करी गई थी, लेकिन छत्तीसगढ़ के सीएम ने लॉन्च करी थी अपनी ही स्टेट के लिए। होगा क्या, सिंपल है, गोधन न्याय योजना में क्या है कि जो आपका काउ डंग है, जो गोबर है, उसको प्रोक्योर किया जाएगा at rupees two per kilogram from the livestock owners, और उसकी मदद से क्या होगा कि आगे जाके जो खाद है, जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है, उसको प्रिपेयर करवाया जाएगा। That's it. इस स्कीम में केवल इतना ही है। आपको याद क्या करना है, एक तो आपको याद रखना है ये वाला पॉइंट कि ये छत्तीसगढ़ की सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। दूसरा आपको क्या ध्यान रखना है कि काउडंग को प्रोक्योर किया जाएगा, किस चीज के लिए प्रोक्योर किया जाएगा दोस्तों, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर के लिए इसको प्रोक्योर किया जाएगा। इंप्लीमेंटेशन की मदद से ऑब्वियसली फायदे क्या क्या होंगे कि जो आपका ग्रामीण इकोनॉमी है, ग्रामीण अर्थव्यवस्था है, जो आपके रोजगार के मौके हैं वो बढ़ जाएंगे। That's it. First of its kind Godhan Nyay Yojana launch in Chhattisgarh. ये चीजें क्या है, ये असल में नई क्यों है, बिकॉज अभी तक क्या था कि अक्सर ये चीजें जो है प्राइवेट सेक्टर करता था, लेकिन अब सरकार के द्वारा भी ये चीजें करवाई जा रही हैं। इसके भी आप बेनिफिट्स यहाँ पे देख सकते हैं। राजीव गांधी किसान न्याय योजना, ये वाली स्कीम भी अगेन चीफ मिनिस्टर भूपेल, भूपेश बघेल के द्वारा ही लॉन्च करी गई है in the state of Chhattisgarh, ठीक है, और ये भी 2020 में ही लॉन्च करवाई गई थी। इसमें क्या है, मिनिमम यानी कि न्यूनतम आय जो है प्रोवाइड करनी जरूरी है। किसके लिए? फार्मर्स जो कि एक रबी क्रॉप उगाते हैं और 13 खरीफ क्रॉप्स उगाते हैं इन द स्टेट. छत्तीसगढ़, आपको ये भी ध्यान रखना है, ये वाली चीज को भी ध्यान रखिए प्लीज। और ये वाली चीज अब जो है धीरे धीरे एक्सटेंड हो रही है, बट ये सीधा सीधा क्वेश्चन बन सकता है कि हमारे भारत में पहला वो स्टेट कौन सा है जिसने कि डायरेक्ट जो है फाइनेंशियल एड ट्रांसफर किया है into the accounts of farmers. तो दोस्तों इसका सही जवाब है छत्तीसगढ़। इसके बाद इनफैक्ट कई सारी स्टेट्स अब लाइन में लग चुकी हैं, कई सारी स्टेट्स ने ऑलरेडी शुरू कर दिया है, but this is a very very important fact friends कि Chhattisgarh is the first state of the country to transfer financial aid directly into the account of farmers. ठीक है, इसमें ये चीजें आपको ध्यान रखनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये केवल उन बच्चों के लिए है। अगर आप लोग मान लीजिए छत्तीसगढ़ पीसीएस की तैयारी कर रही हैं तो आप ध्यान दे सकते हैं, अदरवाइज UPSC के लिए इसकी डेप्थ में जाना आपको आवश्यक नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट इज घर तक fibre scheme, very very important. इसको लेकर सवाल आ सकता है सीधा सीधा UPSC प्रीलिम्स में। कब लॉन्च करी गई थी? आपके सामने है, सितंबर 21, 2020 को लॉन्च करी गई थी, हमारे प्रधानमंत्री के द्वारा लॉन्च करी गई थी। किस स्टेट में लॉन्च करी गई थी दोस्तों? इसको लॉन्च किया गया था बिहार के स्टेट में। द घर तक fibre scheme is likely to connect 45,945 villages of Bihar through the optical fiber internet service by March 31, 2021. Again, हो सकता है चीजें लाइकली अभी तक पूरी ना हुई हो because of कोविड नाइनटीन, बट हाँ आपको क्या ध्यान रखना है कि घर तक फाइबर स्कीम किस स्टेट के लिए लॉन्च करी गई थी? It was launched for the state of Bihar. Remember this fact. Project will lead digital services, कई सारे फायदे होंगे ऑब्वियसली इंटरनेट के आने की वजह से क्या क्या फायदे होते हैं उनका आप अंदाजा लगा सकते हैं। कई सारी सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स हैं, कई सारा आपका टेली मेडिसिन है, एजुकेशन है, ऑनलाइन क्लासेस हैं, टेली लॉ है, ठीक है, आजकल आप ऑनलाइन एफआईआर फाइल कर सकते हैं, ई कोर्ट्स सेवाएं हैं, ये सारी की सारी जो सेवाएं हैं आपको अवेलेबल हो जाएंगी अगर आपको इंटरनेट मिल जाएगा। कौन इसको इंप्लीमेंट कर रहा है ध्यान से देखिए, इवन दो बिहार के स्टेट में लॉन्च करवाई जा रही है, लेकिन इंप्लीमेंट करने वाली मिनिस्ट्री कौन सी है? Ministry of electronics and information technology, जिसको कि हम माइटी बोलते हैं, ये इसको इंप्लीमेंट कर रहा है। Government will provide at least 5 FTTH connections and WiFi hotspot in every village. WiFi hotspot दिया जाएगा और FTTH connections भी प्रोवाइड करवाए जाएंगे। ठीक है, FTTH क्या होता है रेलेवेंट नहीं है आपके लिए, होगा भी तो हम Science and Tech में इसको कवर कर लेंगे। घर तक fibre scheme is also likely to boost the local employment. Obviously इसकी वजह से जो है आपकी लोकल एम्प्लॉयमेंट होगी। जैसे मैंने आपको पीएम वानी में बताया कि इन सब चीजों की वजह से जो आपका लोकल एम्प्लॉयमेंट है इसको भी बढ़ावा मिलेगा और लोकल वर्कर्स को क्योंकि रिक्रूट किया जाएगा तो उनके लिए एक अच्छा जो है रोजगार का साधन बन सकता है। Next and the last scheme is the Indira Rasoi Yojana. ये वाली जो स्कीम है ये राजस्थान के जो मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत जी, उनके द्वारा लॉन्च करवाई गई है और ये भी अगस्त 2020 में लॉन्च करवाई गई थी। अब इसमें क्या था कि स्कीम पहले भी चल रही थी, आपको पहले बताना चाहूंगा कि इसके पहले जो सरकार दूसरी थी राजस्थान में, जो फॉर्मर सीएम वसुंधरा राजे की सरकार चल रही थी, तो उन्होंने लॉन्च करी थी अन्नपूर्णा रसोई योजना। ये दिसंबर 2016 में लॉन्च करी गई थी, लेकिन ये पिछले साल 2020 मार्च 31 2020 को ये वाली स्कीम जो है वो एक्सपायर कर चुकी थी, इसीलिए इस स्कीम को कंटिन्यू करने के लिए इंदिरा रसोई योजना प्रोवाइड करवाई गई थी। अब इसमें क्या है कि जो गरीब लोग हैं उनको साफ सुथरा स्वच्छ खाना दिया जाएगा, ठीक है, लेकिन सस्ते दामों में दिया जाएगा। Provide subsidised meals to the poor and the needy at rupees eight per plate which will be served while maintaining the full dignity. अब इसमें क्या है कि वैसे तो जो इसका प्राइस होगा वो बीस रुपए होगा, लेकिन state government will grant a subsidy of rupees twelve per plate, जिसमें कि जो कुल मिला के खर्चा आने वाला है उनका लगभग सौ करोड़ के आसपास का आने वाला है। अगेन डिटेल्स इंपॉर्टेंट नहीं है, यदि आप लोग राजस्थान के पीसीएस की तैयारी कर रही हैं तो डिटेल्स इंपॉर्टेंट है, UPSC के लिए डिटेल्स इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ध्यान रखने वाली बात क्या है, Indira Rasoi Yojana was launched in the state of Rajasthan, ठीक है। इसमें केवल इतना ही नहीं है कि आपको केवल एक क्वांटिटी दी जा रही है, यानी कि साथ में इन्होंने जो है यहाँ पर क्वालिटी के ऊपर भी पूरा ध्यान रखा है। इसमें सौ ग्राम जो है वो दालें होंगी, सौ ग्राम सब्जियां होंगी, ढाई सौ ग्राम जो है वो चपाती और अचार भी यहाँ पर दिया जाएगा। लगभग वन पॉइंट थ्री फोर लाख पीपल को पर डे ये वाली स्कीम टारगेट की करने की कोशिश कर रही है, राइट। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका बैनर बनवाया गया है राजस्थान सरकार के द्वारा, स्वायत्त शासन विभाग राजस्थान सरकार, ठीक है। रुपीज एट में पौष्टिक एवं स्वादिष्ट भोजन, तो पौष्टिक भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि इसका प्रावधान भी यहाँ पर दिया गया है, राइट। विद that इस क्लास को यहाँ पे खत्म करता हूँ, लेकिन जाने से पहले आपको फिर से बताना चाहूंगा कि Unacademy Combat में आपको हिस्सा लेना बहुत जरूरी है दोस्तों। जब तक हमारा प्रीलिम्स नहीं होगा तब तक हर रविवार ये आपके लिए प्रोवाइड करवाया जाता है और इसमें आप लोग को हिस्सा लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमारी टेस्ट सीरीज चल रही है, अगर आप लोग हर रोज टेस्ट को अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो इसमें आप लोग हर रोज साढ़े बारह बजे आप टेस्ट को आके अटेम्प्ट कर सकते हैं। मेरा कोड यूज कीजिए ANIUPSC अगर आपको इसको अनलॉक करना है। साथ ही में जो मैंने आपको शुरुआत में बताया, अगर आपको Subscription को परचेज करना है और अगर आपको मुझसे या फिर अन्य एजुकेटर्स के द्वारा कोर्सेज पढ़ने हैं तो आप प्लस या आइकॉनिक के लिए जा सकते हैं। मेरा कोड यूज करने के माध्यम से आपको सीधा सीधा टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। कोई भी आपको फोन करे, कोई भी कुछ भी कहे, आपको कोई और कोड नहीं लगाना है, कोड आपको यही लगाना है, ठीक है। And also it is valid on the optional also and the optional plus GS combo as well. अगर आपको कोई और कोर्स की तैयारी करनी है तब भी आप मेरा कोड यूज करके टेन परसेंट का डिस्काउंट ले सकते हैं। ये वाले प्राइसेस आपको देने की आवश्यकता नहीं है, ये वाले प्राइसेस में आप कोर्सेज को परचेज कर सकते हैं। With that I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.